Hello friends, you are welcome to our YouTube channel English Literature 247 आज की इस वीडियो में हम निसिम एजिकेल के द्वारा लिखी गई एक बहुत ही फेमस पोएम Night of the Scorpion को डिसकस करेंगे निसिम एजिकेल एक को City Poet के रूफ में जाने जाते हैं और ये एक बहुत ही prominent figure हैं इंडिया के post-colonial English Literature में ये जो हमारी present poem है Night of the Scorpion इसे पब्लिश किया गया था 1965 में 1965 में निसिम एजिकेल की एक बुक आई थी The Exact Name के नाम से और इसी बुक में इसको पब्लिश किया गया था इस poem को Freeverse में compose किया गया है Freeverse में poet ना तो किसी rhyme scheme का प्रियोग करता है और ना ही किसी meter को follow करता है इस वज़े से poet को बहुत ज़्यदा freedom मिल जाती है बहुत ज़्यदा आजादी मिल जाती है अपने emotions को अपने ideas को express करने के लिए इस poem में total 8 stanza हैं और 47 lines हैं और इसमें जो figure of speech यूज़ की गई हैं वो कुछ इस तरह से हैं फर्स्ट है metaphor, personification, simile, imagery, hyperbole, irony और alliteration तो ये सारी figure of speech इस poem में यूज़ की गई है ये रहा छोटा सा introduction इस poem का अब हम शुरू करते हैं अपने आज की इस वीडियो को poet कहता है I remember the night my mother was stung by a scorpion मेरी मदर को डंक मारा था इस टंक की मेनिग होती है डंक मारना 10 hours of steady rain had driven him to crawl beneath a sack of rice steady की मेनिग होती है लगातार क्रॉल की मेनिग होती रेंग कर जाना poet कहता है कि 10 गंटे की लगातार बारिश ने बिक्षू को चावल के बोरे की नीचे रेंग कर जाने पर मजबूर कर दिया था यानि कि 10 गंटे से लगातार बारिश हो रही थी उस बारिशे प्रेशान होकर बिक्षू चावल के बोरे की नीचे रेंग कर गई parting with this poison और अपने poison से अलग हो गई part bit की meaning होती अलग हो जाना poet ये कहना चाहता है कि जो बिक्षू थी उसने अपने poison को उसके मदर के blood में परवेश कर दिया और वो उससे अलग होगी flesh of diabolic tail in the dark room और उसकी जो diabolic tail थी वो flesh होती यानि कि उसकी एक जलक दिखाई दी उस अधेरे कमरे में उसके बाद उसने फिर से उस बारिश में जाने का जोखिम लिया फिर वो उस बारिश में चला गया आगे poet कहता है the peasants came like swarms of flies and burst the name of God a hundred times peasants की मेनी किसान होती है तो कहता है कि किसान लोग यानि कि गाउं वाले मक्यों की जुंड की तरह आए यहाँ पर सिमली का प्रियोग कि आगया है यानि कि जो किसान थे गाउं वाले थे मक्यों की जुंड के तरह उसके घर आए and burst the name of God a hundred times और सैक्लो बार खुदा का नाम लिए to paralyze the evil one उस evil को उस बुरी आत्मा को यानि कि बिक्छू को paralyze करने के लिए उन्होंने भगवान से खुदा से प्रातना किया कि उस बिक्छू को paralyze कर दे उसको लकवा मार जाए आगे पॉयट कहता है with candles and with lanterns throwing giant scorpion shadows on the mud baked wall जब वो लोग आये गाउं वाले तो उनके साथ candles थी लाल टेन थी और वो जो candle और लाल टेन थी उसकी उजाले की वज़े से उसकी रोशनी की वज़े से जो गाउं वाले थे इनकी परचाई इनकी जो shadow थी वो एक मिट्टी की दीवाल पर पड़ रही थी यानि कि जो उनका घर बना हुआ था निसम एजिकेल का वो मिट्टी की दीवाल का था तो उसी दीवाल पर उन लोग की परचाई पर रही थी और उससे ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे कि एक बहुत बड़ी स्कॉर्पियन उस दीवाल पर हो आगे पर कहता है उन लोगों ने यानि गाउं वालों ने पीजन्स ने उस विक्षू की तलास किया लेकिन वो उसे नहीं पासके उन्हेंने कहा कि विद आइवरी मॉमेंट दैट दैसकॉर्पियन मेड हर एक हरकत के साथ जो इसकॉर्पियन करती है मेड हिस पॉइजन मॉव इन मदर्स बलड तो उसी की मॉवमेंट के साथ उसका जो पॉइजन होता है उसकी मदर के बलड में भी मॉवमेंट करता है सिंपली वो ये कहना चाहते है उन लोग का ये अंधर बिश्वास था कि जिस तरह से बिश्व मॉवमेंट करेगी हरकत करेगी उसी तरह से उसका जो पॉइजन होगा उसकी मदर के बलड में हरकत करेगा उससे उसको बहुत ज़दा तकलीफ होगी आगे पॉइजन कहता है उन लोगों ने कहा कि खुदा करे वो शान्त बैठ जाए May the sins of your previous birth be burnt away tonight उनोंने कहा कि खुदा करे जो तुम्हारे previous year के जो गुना है previous birth के जो गुना है वो माफ हो जाएं वो खत्म हो जाएं वो चल जाएं May your sufferings decrease the misfortune of your next birth और खुदा करे कि तुम्हारे next birth की misfortune है जो तुम्हारी suffering से वो कम हो जाएं May the sum of all evil balanced in this real world against the sum of good और उन लोगों ने कहा कि खुदा करे कि ये तुम्हारे बुराईयों का sum है इस unreal world में वो अच्छाईयों के sum के बराबर हो जाए balance में आ जाए become diminished by your pain और ये तुम्हारे pain है दर्द है इसकी वज़े से तुम्हारे गुनाह कम हो जाए आगे पड़ कहता है में the poison purify your flesh of desire and your spirit of ambition और कहता है कि खुदा करे कि ये जो poison है ये poison शुद कर दे प्यूरिफाई कर दे तुम्हारे desire के flesh को तुम्हारे ambition के spirit को शुद कर दे आगे पड़ कहता है कि and they sat around on the floor with my mother in the center और पड़ कहता है कि जो गाउवाले थे वो लोग उस फर्ष पे मेरी मदर के चारो तरफ बैठ गए यानि कि जो मेरी मदर थी वो center में थी और उसके चारो तरफ से गाउवाले लोग बैठे हुए थे और पड़ कहता है कि जो understanding की piece थी वो उनके चेहरे पर देखा जा सकता था यानि पड़ ये कहना चाहता है कि ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे कि वो लोग मेरी मदर की गम को समझ रहे हैं वो उसके गम के साथ गम को share करने की कोशिस कर रहे थे उसको महसूस कर रहे थे आगे पॉल कहता है more candles, more lanterns, more neighbors, more insects and more endless rain यहाँपे कहता है कि more candles यानि कि और ज़जादा candles आई more lanterns और ज़जादा लाल्टेन आई more neighbor स और ज़्यादा प्रोसी आई तो जब प्रोसी हो की तादात बढ़ने लगी तो लाल्टेन की प्रStar बढ़ने लगी और Candles की पी तादाद बढ़ने लगी More insects और जैसा कि हमें पता है कि ये बारिश का मौसम था तो बारिश का मौसम भी में Light की वज़े से बहुत ज़्यादे कीड़ी एकठा हो जाते हैं तो जब Light की तादाद बढ़ने लगी तो कीड़ी भी ज़्यादा हो गए And the endless rain और बारिश रुकने का नाम ही ने ले रही थी बारिश एकदम लगातार हो रही थी आगे पोईट कहता है My mother twisted My mother twisted through and through Growning on a mate मेरी मदर जो थी उस मेट पर बेचैनी से कर्वटे बदल रही थी और दर्द से करा रही थी My father septic, rationalist, trying every curse and blessing और पोईट कहता है कि मेरे जो फादर थे वो शंदेह वादी थे, septic थे rationalist थे, तरक वादी थे और trying every curse and blessing उन्होंने अपनी पूरी कोशिस की Powder, mixture, herb, hybrid उन्होंने powder लगाया, mixture लगाया और जो भी जड़ी beauty के आउजदी थी वो सारा उन्होंने लगाया कि ताकि उन्हें इससे निजात मिल जाए He even poured a little paraffin यहाँ तक की point कहता है कि मेरे पिता जी ने थोड़ी paraffin भी लगाई paraffin यानि की kerosene की बात करते है मिट्टी का देल, वो भी लगाए upon the bitten toe, उस उंगली पर जहाँ पर विक्षू ने काटा था and put a mass to eat और उसके बाद में जला दिया I was the flame feeding on my mother तो point कहता है कि मैंने देखा कि जो flame था, वो मेरी मदर पर feed कर रहा था कहना यह चाहते है कि मेरी मदर की skin को जला रहा था I was the holy man perform his rights to tame the poison with incantation point कहता है कि मैंने holy man को देखा यनि कि मैंने सादू संद को भी देखा जो कि अपने rituals को perform कर रहे थे, अपने तंतर मंद से उसके poison को control करने के लिए, टेम माने control करना incantation की मिली होती तंतर मंद, तो अपने तंतर मंद से उसके विक्षू के poison को control करने की कोशिश कर रहे थे, उसको भी मैंने देखा आगे point कहता है after twenty hours it lost its sting बीस घंटे के बाद में after twenty hours, बीस घंटे के बाद में उसका जहर खत्म हो गया my mother only said और मेरी मदर ने सिर्फ एक ही बात कही वो क्या थी, thank God the scorpion picked on me खुदा का शुक्र है खुदा का शुक्र है कि इस बिक्षू ने मुझे काटा and spared my child और मेरे बच्चे को छोड़ दिया तो last में आप देख सकते हैं मदर के प्यार बच्चे के लिए ये रही छोड़ी सी जो है poem मैंने discuss किया, I hope कि आपको ये समझ आये होगा फिर मिलते हैं आगली वीडियो में till then take care, have a good time